डियर स्टूडेंट, स्वागत है आपका makeiteasy के इस प्लेटफॉर्म पे। बच्चों, आज का जो ये क्वेश्चन है ये बहुत सारे एग्जाम में आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है ये, देखते हैं क्या है क्वेश्चन। लेमिनार sublayer की बात कर रहा है बेटा, इंपॉर्टेंट बस यही है कि लेमिनार sublayer, ये अगर देखो हमने laminar flow पढ़ा, टर्बुलेंट फ्लो पढ़ा, ट्रांजिशन zone हम देखते हैं, लेकिन एक लेयर ऐसा आती है जिसको हम बोलते हैं लेमिनार sublayer, ठीक है। Laminar sub layer can develop during flow over a flat plate, it exist, मतलब ये बोल रहा है कि लेमिनार जो sublayer है वो जब flow over a flat plate होता है, फ्लैट प्लेट के ऊपर से जब फ्लो होता है तब ये डेवलप होती है, ठीक है। It exist in, ये किस zone में एग्जिस्ट करती है, लेमिनार zone में, ट्रांजिशन zone में, टर्बुलेंट zone में, या लेमिनार एंड ट्रांजिशन zone. क्या इसका सही आंसर होना चाहिए उसके लिए हम देखते हैं, ठीक है। सबसे पहली बात है, ये एक डायग्राम मैं आपके लिए लाया हूँ, हो सकता है बहुत ज़्यादा क्लियर आपको ना दिख रहा हो, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, इसमें आपको घबराने की बात नहीं है। मैं आपको जो जो चीज़ें बतानी होगी मैं क्लियर आपको बता दूंगा, ठीक है, कोई इश्यू नहीं है। ये है बेटा एक आपकी फ्लैट एक प्लेट है, इसके ऊपर से आपका क्या हो रहा है, फ्लो हो रहा है, ठीक है। This is the boundary layer, ये बाउंड्री लेयर है, क्या है आपको बाउंड्री दिखा रहा है बाउंड्री लेयर की, ठीक है। यहाँ से इस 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 प्लेट से अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे बाउंड्री की जो लेयर, ये जो लाइन है, ये, ये आती है आपके बाउंड्री लेयर थिकनेस, ठीक है। अब क्या होता है, सबसे पहला जो zone आपका पड़ता है ये है आपका लेमिनार zone. यहाँ तक आपका जो है, यहाँ तक आपका लेमिनार zone पड़ता है, मतलब यहाँ तक जो है किसी भी तरह की इंटरमिक्सिंग आपकी नहीं मिलेगी, लेयर बाय लेयर आपका फ्लूइड मूव करेगा। फिर यहाँ पे एक zone आता है जहाँ पे क्या होता है बेटा, जहाँ पे ट्रांजिशन, मतलब लेमिनार से टर्बुलेंट की तरफ जाना फ्लूइड शुरू करता है। कंप्लीटली टर्बुलेंट नहीं है लेकिन जाना वो वहां से शुरू कर रहा है, और इस पॉइंट पे ये कंप्लीटली टर्बुलेंट बन जाता है और फर्दर आगे ये आपका टर्बुलेंट फ्लो। तो ये जो बीच का फ्लो है इसको बोलते हैं ट्रांजिशन रीजन बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं, ट्रांजिशन रीजन, जहां पे क्या है फ्लो लेमिनार से टर्बुलेंट में आपका चेंज होता है, ठीक है। ये ट्रांजिशन पॉइंट ये है, ये आपका ट्रांजिशन पॉइंट है, ठीक है। इसके बाद ये पूरा का पूरा आपका टर्बुलेंट zone है। टर्बुलेंट zone में होता क्या है, टर्बुलेंट zone में जो आपके जो जैसे लेमिनार में क्या लेयर बाय लेयर चलता है, तो यहाँ पे क्या है इंटरमिक्सिंग होती है, लेयर्स के बीच में इंटरमिक्सिंग होती है, कोई लेयर बाय लेयर फ्लो नहीं होता है, सारा इंटरमिक्सिंग आपकी होती है, तो उसी को बोलते हैं टर्बुलेंट, ठीक है। टर्बुलेंट आपका क्रिएट हो गया वहाँ पे। टर्बुलेंट फ्लो की जो खासियत ये है बेटा कि यहाँ पे जो है आपको दिखेगी मैक्सिमम, मतलब यहाँ पे आया कि वेलोसिटी लगभग लगभग आपकी कॉन्स्टेंट हो। अगर मैं laminar flow की बात करूँ तो यहाँ पे अगर मैं वेलोसिटी प्रोफाइल बनाऊँ, ठीक है, अगर मैं आपके लिए यहाँ पे वेलोसिटी प्रोफाइल बनाऊँ तो वेलोसिटी प्रोफाइल कुछ इस तरह से आपको दिखेगा, ठीक है, कुछ इस तरह से आपको वेलोसिटी प्रोफाइल यहाँ पे दिखता है, ठीक है। मतलब यहाँ पे जो वेलोसिटी सबसे ज़्यादा होती है यहाँ पे सबसे जीरो, ठीक है, जीरो से बढ़ते बढ़ते आपका जाता है, ठीक, इस तरह से दिखती है। लेकिन यहाँ टर्बुलेंट zone में अगर आप देखेंगे तो ये आपका जो वेलोसिटी प्रोफाइल इन्होंने ड्रॉ किया है यहाँ पे इस डायग्राम में, यहाँ पे अगर आप एक चीज़ देखेंगे कि यहाँ से ऊपर अगर आप देखेंगे तो लगभग लगभग यहाँ से ऊपर लगभग लगभग ये क्या है आपको कांस्टेंट मिलेगी वेलोसिटी, मतलब कि टर्बुलेंट फ्लो में क्या है वेलोसिटी लगभग लगभग यहाँ पे हमें क्या मिलती है, कांस्टेंट मिलती है। इस मतलब छोटा सा रीजन, इतना रीजन होता है जहाँ पे आपका ये क्या है वेलोसिटी यहाँ पे तो जीरो ही होगी, ठीक है। तो यहाँ पे एक रीजन बन रहा है, उस रीजन को आप ध्यान से देखिएगा, मैं दिखा रहा हूँ आपको रीजन, ठीक है। ये एक रीजन बन रहा है यहाँ पे, ये वाला जो रीजन है, ठीक है, I hope कि आपको दिख रहा होगा। ये पर्टिकुलर जो रीजन आपको बन रहा है, this is called laminar sub layer. क्या बोलते हैं इसको? लेमिनार सब लेयर बोलते हैं इसको, ठीक है बच्चों। ये आपका पर्टिकुलर जो मैंने येलो कलर से दिखाया है अभी शो किया है आपको, ये आपका होता है लेमिनार सब लेयर। इसको मैं कलर चेंज कर देता हूँ ताकि आपको दिक्कत ना हो, इसको मैं ग्रीन कर देता हूँ बेटा, ठीक है। ग्रीन आपका व्हाइट बोर्ड पे ज़्यादा अच्छे से दिखेगा मेरे हिसाब से। ये आपका क्या है, लेमिनार सब लेयर यहाँ पे बनती है, जो कि आपका बनता है पूरी की तरह। ये आपका टर्बुलेंट zone था, टर्बुलेंट zone के अंदर जो, जो क्या होता है प्लेट के ऊपर बहुत ही कम थिकनेस पे यहाँ पे एक विस्कस रीजन बनता है। लेमिनार का मतलब होता है विस्कस रीजन, ठीक है। लेमिनार इसीलिए क्योंकि लेमिनार तो यहाँ पे बनता है, लेकिन यहाँ पे टर्बुलेंट के नीचे लेमिनार की बहुत छोटी सी लेयर बोलते हैं, बनती है, इसीलिए इस लेयर को हम कहते हैं लेमिनार सब लेयर, ठीक है, लेमिनार सब लेयर इसको कहते हैं। क्लियर हो गया? ये लेमिनार सब लेयर होता है, ठीक है। और इसी सब लेयर की वजह से क्या होता है, यहाँ पे जो टेम्परेचर का ग्रेडियंट आपका बन रहा है इतना, ये इसी की वजह से आपका बनता है। अदरवाइज ऊपर अगर आप देखेंगे तो लगभग लगभग, सॉरी टेम्परेचर नहीं वेलोसिटी, यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो वेलोसिटी लगभग लगभग कांस्टेंट है आपकी, ठीक है। इस केस में क्या था, इस केस में आपका सीधा क्या है, लगातार ये वेरी कर रहा है, इंक्रीज हो रहा है, ठीक है, वेलोसिटी, ठीक है। यहाँ पे क्या है, इस यहाँ तक ये इंक्रीज हो रहा है, इसके बाद ये पूरा लगभग कांस्टेंट। इसका मतलब ये जो ग्रेडियंट आपका वेलोसिटी बन रहा है ये इस लेमिनार सब लेयर की वजह से ही आपका बन रहा है, ठीक है। तो इस तरह से आपका क्या हो जाएगा, जो लेमिनार सब लेयर है ये आपका टर्बुलेंट zone के अंदर है। और इसकी जो थिकनेस आप देख सकते हैं, अगर आप यहाँ पे देखें तो ये जो थिकनेस है बेटा, ये जो पूरी थिकनेस है ये टर्बुलेंट बाउंड्री लेयर के, मतलब लीडिंग एज से किसी पर्टिकुलर एल डिस्टेंस पे जो ये बाउंड्री लेयर की थिकनेस है, ठीक है। और इस थिकनेस की कंपैरिजन में अगर आप देखेंगे this much, ये कितनी छोटी थिकनेस है लेमिनार सब लेयर की, तो आप सोच सकते हैं बहुत ही थिन एक लेयर होती है, इसीलिए उसको सब लेयर कहते हैं। क्या कहते हैं? सब लेयर, ठीक है। तो कहां पे पड़ गई है ये? आपका टर्बुलेंट zone में पड़ गई, इसलिए आपका जो आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा बेटा, ये आपका टर्बुलेंट zone आंसर हो जाएगा। लेमिनार सब लेयर लेमिनार zone में नहीं पड़ती है बल्कि टर्बुलेंट zone में पड़ती है, ठीक है। तो चलिए बच्चों, अगर आपको ये सेशन पसंद आया हो तो सेशन को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हमारे हर इस तरह के इंपॉर्टेंट वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you so much for watching this video.